ये बिधान सभा नए सीरे से चुनाओकियाव सकता इस बिहार लगभग सकता पक्ष और विपक्ष मृत्प्राय हो चुका है बिहार के लिए नासूर बन चुके हैं मानपता इंसानियत के लिए और 11 करोड लोगों के लिए ये लोग खत्रे हैं नए जनादेश की आवशकता है जो हलात है विहार के बिधान सभा में सिवाय राजनिती के क्या कभी सकारातमक बहस होगी शुकुरवार को करके आप बंद हो जाएंगे फिर टीए डीए उठाएंगे और फिर अपचारिकता सिर्फ निभाई जाती है बजट सेशन के रूप में दो लाक्ति particular का बजटी पेज़ करते हैं धाग के तील पात nहजार करोर रूपया मात्र स्वास्त विभाग पर लुभी बंदरमात हो जाता है ते पूछेगा परिवार से आप्र कि क्या खेल क्या चल रहा है किस कोने कोन कहां गुट गुटूर कर रहा है लालो यादवजी को क्यों राजनितिक रूप से समाप करने की कोशिस की गई इन लोगों के द्वारा जो एकसेप्टिबिलिटी थी जो एक समाज में उस वेक्ति की अपना रेस्पेक्ट था उसको भी समाप कर दिया तो विपक्स की खिबारे में मैं क्या चर्चा करूँ मैं इतना कह सकता हूँ दया आता है कि इन लोगों ने जातियों को जिस तरीके से इस्तमाल किया और आज भी इन लोगों को लगता है कि सेवा या मौत या बिहार या law and order या भरातकार या लगातार हत्या ये हम राजनिती करके ही संख्याबल जुटा सकते हैं सोशल इंजिनिरिंग करके आम आदमी की सेवास बिपक्ष और सत्तापक्ष नहीं करना चाता है उसकी अबाज नहीं बनना चाता है मैं सिर्फ इतना कह सकता हूँ कि बिपक्ष को सदन में नैतिक जिम्मेदारी नहीं है जिसने सारे 600 लू और मजबफर पूर की घटना के खुपोशन के मौत के बाद जिस को क्या राजनिती में जिंदा रहने का आप कोई रूट कौज है क्या विपक्ष आपको लगता है मुझे लगता है कहीं न कहीं कोई गेम प्लान कोई बड़ा खेल चल रहा है विहार की राजनिती में मुझे लगता है निकट भविश में आपको बड़ा उलट पुलट पिखे होंगे कि किस आत्मन्थं करके या किस अंडर्गराउन में या कौन सा बड़ा गेम हो रहा है तो उनसे पुछे लेकिन बिहार के गेम को बिहार के जनता को इन लोगों ने मार दिया इन लोगों पर भरुशा और उमीद बिहार की जनता को सदन पर इस विद्धान सभा पर नहीं रही इसलिए नए जनादेश की जो रही है अब बिजेपी और जदियू के भीच की लड़ाई में बिहार की जनता क्यों पीछे सरकार और विपक्स यदी खत्म हो गया तो बिहार की जनता कहां जाएगी इसलिए हमने गवर्नर साहब के हां हम आये थे कि बिहार की जनता को भगवान भरों से मत छोड़िये बिहार की जनता को किस्मत और नियती के भरों से मत छोड़िये